नमस्कार दोस्तों, आप सभी का study quiz with Nirmala YouTube channel पर स्वागत है। हम सॉल्व करेंगे REET SST जो कल पेपर हुआ है 16 अक्टूबर अलवर ज़िले में। पेपर कीजिए और बताइए कि 26 सितंबर वाला सिंपल था या फिर कल वाला सिंपल था। मैंने कल भी वीडियो अपलोड की थी एसएसटी की, उसमें ओनली क्वेश्चन थे और मैंने बोला था आप इनको सॉल्व करके रखना, मैं बहुत ही जल्द आपको आंसर बताऊंगी। कल मैंने हिंदी, संस्कृत, साइकोलॉजी सभी के आंसर की अपलोड किए हैं। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो देख लीजिए और बताइए पेपर कैसा था। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आने वाली नई वीडियो आपको तुरंत मिले और आप उसे तुरंत सॉल्व करें। वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए ताकि वो भी देख सके कि पेपर कैसा था। तो चलिए टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, टोटल हम यहाँ पे सिक्सटी प्रश्न करेंगे और बताना कि आपके कितने सही हुए हैं। यहाँ पर 91 प्रश्न है, चंद्रगुप्त द्वितीय के बारे में यह कथन किसने कहा है कि उसकी प्रजा सुखी है, राजा ना तो शारीरिक दंड देता है ना ही प्राण दंड देता है। यानी कथन दिया गया है और बताना है कि किसका है, फाहियान का, हेंगसांग का, इस्तिंग का या मेगस्थनीज का। अगर आपको पता भी नहीं है कि यह कथन किसका है, अगर आपको पता है कि चंद्रगुप्त द्वितीय के समय कौन आया था तो भी आप तुक्के से सही कर सकते थे। तो यहाँ पर राइट आंसर रहेगा ए फाहियान, क्योंकि चंद्रगुप्त द्वितीय के समय आया था फाहियान। तो क्वेश्चन नंबर 91 का आंसर रहेगा ए फाहियान। वैसे देखा जाए तो एसएसटी का पेपर बहुत ही सिंपल था 26 सितंबर के अकॉर्डिंग। नेक्स्ट है, अंगकोर वाट का प्रसिद्ध मंदिर कहाँ स्थित है? जावा, वर्मा, कंबुज या साम? तो राइट आंसर रहेगा यहाँ पे सी, कंबुज में स्थित है। नेक्स्ट है, हर्षवर्धन के बारे में या कुछ कथन दिए गए हैं 93 में, उनको पढ़ना है और बताना है कि कौन से सही है। हर्ष प्रत्येक पाँच वर्ष के अंतराल में प्रयाग में एक सभा का आयोजन करता था, बिल्कुल सही बात है ये तो। हर्षवर्धन ने हर्षचरित पुस्तक की रचना की, ये यहाँ पर गलत हो जाएगा क्योंकि हर्षचरित की रचना बाणभट्ट ने की थी जो कि हर्षवर्धन का दरबारी था, यानी हर्षचरित की रचना बाणभट्ट के द्वारा की गई थी। तो यहाँ पर दूसरा ऑप्शन गलत हो जाएगा। तीसरा है, हर्ष ने नालंदा विश्वविद्यालय के लिए सौ गांव दान में दिए थे, ये बात भी सही है, यानी एक और तीन सही है। तो राइट आंसर रहेगा यहाँ पर सी, एक और तीन। नेक्स्ट है नाइन्टी फोर, समकालीन सॉरी सल्तनत कालीन प्रसिद्ध लेखक अमीर खुसरो निम्न में से किसके शिष्य थे? ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, बाबा फरीद या हजरत निजामुद्दीन औलिया। तो यहाँ पर किसके शिष्य पूछा गया है तो राइट आंसर रहेगा डी, हजरत निजामुद्दीन औलिया। ये ऐसा प्रश्न है जो बहुत सी परीक्षाओं में आया हुआ है, तो आपको पता होना चाहिए।
नेक्स्ट है 95, जयदयाल व मेहराब खान ने राजस्थान के किस नगर में अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति के दौरान क्रांतिकारियों का नेतृत्व किया था? जयदयाल व मेहराब खान। अगर आपको मेहराब खान भी नहीं पता है तो जयदयाल से आप राइट आंसर कर सकते थे। नसीराबाद, भरतपुर, धौलपुर या कोटा। तो राइट आंसर यहाँ पे रहेगा डी, कोटा का नेतृत्व इन दोनों ने किया था। नेक्स्ट है 96, शिशुपाल वधम नामक पुस्तक की रचना किसने की? चंद्रबरदाई, मंडन, शारंगधर या फिर माघ। तो राइट आंसर रहेगा यहाँ पे बी, माघ के द्वारा की गई है। नेक्स्ट है 97, चक्रपाणि मिश्र निम्न में से किस शासक के दरबारी थे? महाराणा प्रताप की, महाराणा सांगा के, महाराणा कुंभा के या राज सिंह के? तो राइट आंसर रहेगा यहाँ पर ए, महाराणा प्रताप के। ऐसा लग रहा है कि पूरा का पूरा पेपर ही जो सिक्स टू टेंथ की बुक्स है उसमें से बनाकर दे दिया है, क्योंकि बहुत ही सिंपल पेपर है। देखिए आप खुद कीजिए और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता के जाएं कि आपके कितने सही हो रहे हैं। 98, राजस्थानी चित्रकला शैली का स्वर्णिम काल कौन सी सदी मानी जाती है? पंद्रहवीं, सोलहवीं, सत्रहवीं या अठारहवीं? तो राइट आंसर रहेगा सी यहाँ पर सत्रहवीं। नेक्स्ट है 99, नथमल की हवेली कहाँ स्थित है? बहुत ही पुराना प्रश्न है जो घूम घूम कर बार बार परीक्षाओं में आता रहता है, तो पता होना चाहिए। राइट आंसर यहाँ पे रहेगा ए, जैसलमेर। यहाँ पर जो टिक लगे हुए पेन से, जैसे कि कोटा में यहाँ पर ऐसे कर रखा है, ये क्रॉस कर रखा है, आपको उस पर ध्यान नहीं देना है, जो मैं ब्लू से कर रही हूँ उसी पर फोकस करना है। तो राइट आंसर यहाँ पे रहेगा ए, जैसलमेर। नेक्स्ट है 100, साधु शिकारी, सेठ सेठानी, दुल्हन दुल्हन आदि किस नृत्य के प्रमुख स्वांग हैं? स्वांग का मतलब होता है रूप है। ढोल नृत्य, चंग नृत्य, अग्नि नृत्य या फिर गीदड़ नृत्य। तो राइट आंसर रहेगा यहाँ पर डी, गीदड़ नृत्य। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा परिमाणात्मक परीक्षाओं का प्रकार है? मौखिक परीक्षा, निरीक्षण, प्रयोगात्मक परीक्षा। तो यहाँ पर निरीक्षण नहीं होगा, यानी ए ऑप्शन गलत हो गया। निरीक्षण, फिर से निरीक्षण आ गया तो ये भी नहीं होगा, गलत हो गया। मौखिक परीक्षा, लिखित परीक्षा और प्रयोगात-, प्रयोगात्मक परीक्षा। तो राइट आंसर यहाँ पे सी रहेगा। और डी देखिए निरीक्षण, यहाँ पे निरीक्षण नहीं होगा, यानी कि परिमाणात्मक परीक्षाओं का प्रकार है मौखिक, लिखित और प्रयोगात्मक, यानी प्रोजेक्ट जो परीक्षा होती है। तो राइट आंसर रहेगा यहाँ पर सी। अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए ताकि वो भी इन प्रश्नों को सॉल्व करें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। नेक्स्ट है, इतिहास अध्ययन कक्ष में भिन्न भिन्न राजाओं के काल का अंतर समझाने का सर्वश्रेष्ठ साधन क्या है? काल का अंतर यानी समय बताना है कि कौन सा राजा कब आया, कब तक शासक रहा, ये सब बताने के लिए सर्वश्रेष्ठ साधन बताना है। तो चित्र के माध्यम से नहीं बता सकते, मानचित्र से नहीं बता सकते, ना ही ग्लोब से बता सकते हैं। तो राइट आंसर यहाँ पे रहेगा डी, समय रेखा ग्राफ के द्वारा बताया जा सकता है। नेक्स्ट है 103, निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा के अधिकार को संविधान के किस भाग में सम्मिलित किया है? निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा के अधिकार को संविधान के किस भाग में सम्मिलित किया गया है? तो अनुच्छेद तो याद रखना 21 ए के अंतर्गत है और भाग पूछा यहाँ पे गया तो राइट आंसर रहेगा तीन। भाग तीन में निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा के अधिकार को सम्मिलित किया गया है। नेक्स्ट है, भारत में संविधान दिवस कब मनाया जाता है? 26 नवंबर, छब्बीस, चौबीस दिसंबर, 25 जनवरी या 31 अक्टूबर। तो यहाँ पर संविधान दिवस की बात हो रही है तो राइट आंसर रहेगा 26 नवंबर। संविधान लागू जनवरी में हुआ था, लेकिन इसको अंगीकृत किया गया था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, इसलिए 26 नवंबर को ही संविधान दिवस मनाया जाता है। तो राइट आंसर यहाँ पर रहेगा ए। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सही सुमेलित है? तो स्वतंत्रता का अधिकार गलत है, धार्मिक स्वतंत्रता ये यहाँ पर भी गलत है, शोषण के विरुद्ध अधिकार ये यहाँ पर सही है तेईस और चौबीस, यानी कि अनुच्छेद तेईस चौबीस में शोषण के विरुद्ध अधिकार के बारे में बताया गया है। और संवैधानिक उपचारों का अधिकार गलत है क्योंकि इसका अनुच्छेद क्या है बत्तीस। तो यहाँ पर राइट आंसर रहेगा सी, शोषण के विरुद्ध अधिकार तेईस और चौबीस। नेक्स्ट है एक सौ छः, किस संविधान संशोधन द्वारा केंद्र में मंत्रियों की कुल संख्या लोकसभा की कुल सदस्यों के 15% से अधिक नहीं हो सकती? किस संविधान संशोधन द्वारा केंद्र में मंत्रियों की कुल संख्या लोकसभा के कुल सदस्यों के 15% से ज़्यादा नहीं हो सकती? तो ये बात कही गई थी इक्यानवे, जो 91वां संविधान संशोधन हुआ था इक्यानवे, तो राइट आंसर यहाँ पे रहेगा ए, इक्यानवे संविधान संशोधन। नेक्स्ट है, तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा संविधान में कौन सी अनुसूची जोड़ी गई? नवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं। तो राइट आंसर रहेगा यहाँ पर सी, ग्यारहवीं अनुसूची जोड़ी गई थी तिहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा। और चौहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा बारहवीं अनुसूची जोड़ी गई थी। तिहत्तरवां संविधान संशोधन यानी ग्यारहवीं अनुसूची ग्रामीण स्वशासन से संबंधित है और बारहवीं किससे है? नगरीय स्वशासन से संबंधित है। तो यहाँ पे राइट आंसर रहेगा सी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 108, अच्छा प्रश्न था जिसको जिले बिल्कुल करेक्ट याद है वही कर पाया होगा, वैसे सिंपल ही था। संभागवत जिलों को सुमेलित करना है यानी सही युग्म बताना है कि कौन सा है। तो अजमेर, अजमेर, नागौर, टोंक, भीलवाड़ा, यानी फर्स्ट ऑप्शन ही सही हो जाएगा कि अजमेर संभाग में चार जिले आते हैं, अजमेर, नागौर, टोंक और भीलवाड़ा, और चारों ही यहाँ पर सही दिए गए हैं। आप फिर नेक्स्ट भी देख लीजिए कि बीकानेर में क्या गलत था। बीकानेर में झुंझुनू और सीकर नहीं आएगा क्योंकि बीकानेर संभाग में बीकानेर, चूरू, गंगानगर और हनुमानगढ़ आते हैं, तो यहाँ पर झुंझुनू सीकर इसलिए गलत हो गया। कोटा में सवाई माधोपुर नहीं आएगा, कोटा में कोटा, बूंदी, बारा और झालावाड़ आता, तो यहाँ पर सवाई माधोपुर दिया गया है इसलिए ये भी गलत है। और उदयपुर में उदयपुर, राजसमंद, पाली नहीं आएगा, इसलिए यहाँ पर ये भी गलत हो जाएगा, ना ही सिरोही आएगा।
उदयपुर संभाग में उदयपुर, चित्तौड़गढ़, राजसमंद, डूंगरपुर, बांसवाड़ा और प्रतापगढ़ जिले आते हैं। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या रहेगा? अजमेर संभाग। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 109, उच्चतम न्यायालय को निम्न में से कौन सा प्रावधान संविधान का व्याख्याकार बना बताता है? विधिक साक्षरता, लोक अदालत, न्यायिक पुनरावलोकन या जनहित याचिका। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर रहेगा सी, न्यायिक पुनरावलोकन। नेक्स्ट है, निम्न में से शिक्षण के अवबोध उद्देश्य का सही उदाहरण। तो अवबोध में क्या होता है? तुलना करना, अंतर करना, व्याख्या करना, बार बार दोहराना, ये बातें आती है अवबोध में। तो यहाँ पर प्रत्यय स्मरण और परिभाषित करना ये नहीं होगा, ये होता है ज्ञान का। तो यहाँ पर व्याख्या करना ए ऑप्शन सही होगा, व्याख्या करना। चित्र बनाना तो किसमें आता है? कौशल में आता है, तो ये भी गलत हो जाएगा। तो राइट आंसर क्या रहेगा? 110 का ए, व्याख्या करना। नेक्स्ट है, जल दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 22 मार्च को। राइट आंसर रहेगा बी, 22 मार्च। ये प्रश्न लेवल वन में भी आया था। नेक्स्ट है, कोहरा, वर्षा, तूफान आदि मौसमी घटनाएं वायुमंडल की किस परत में घटित होती है? आयन मंडल, मध्य मंडल, क्षोभ मंडल या समताप मंडल। तो राइट आंसर रहेगा सी, क्षोभ मंडल। नेक्स्ट है 113, पर्वतीय वर्षा में पवन के किस भाग को वृष्टि छाया प्रदेश कहते हैं? पवन विमुखी भाग, पवन मुखी भाग, ए व बी दोनों को या इनमें से किसी को नहीं। तो राइट आंसर रहेगा वृष्टि छाया प्रदेश, उसे कहते हैं पवन मुखी विमुखी भाग। तो राइट आंसर रहेगा ए। नेक्स्ट है, उत्खात भूमि संबंधित है थार मरुस्थल से, हाड़ौती के पठार से, अरावली पर्वत से या पूर्वी मैदान से। तो आपको पता होना चाहिए उत्खात भूमि चंबल नदी से संबंधित है और चंबल नदी यानी चंबल बेसिन किस में आता है? पूर्वी मैदानी भाग में आता है। तो राइट आंसर यहाँ पे रहेगा डी, पूर्वी मैदानी भाग। नेक्स्ट है 115, अगर आपको किसी प्रश्न में डाउट रहता है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि मैम इसका आंसर ये होना चाहिए। अगर आप डाउट नहीं है तो बहुत ही अच्छी बात है, लेकिन डाउट होना स्वाभाविक है। हो सकता है आपको लगता है नहीं मैम इसका आंसर ये होना चाहिए, तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। यहाँ पे 115 है कि बंगाल की खाड़ी अपवाह तंत्र में सम्मिलित नदियां हैं, माही, पार्वती, बेड़च। तो यहाँ पर माही, माही किसकी है? माही जाती है अरब सागर बेसिन में, तो राइट आंसर यानी कि ए तो गलत हो गया, ए यहाँ पर गलत है। कांतली, बनास, बेड़च, कांतली जाती है, ये भी कहाँ पे जाती है? अरब सागर में, तो ये भी गलत है। बनास, बेड़च और पार्वती, यानी कांतली तो आंतरिक अपवाह तंत्र है, तो इसलिए यहाँ पर ये गलत है। पार्वती, चम, चंबल और साची, साबी, साबी भी अरब सागर की है, तो इसलिए राइट आंसर रहेगा यहाँ पर सी, बनास, चंबल और सॉरी बनास, बेड़च और पार्वती। इसलिए राइट आंसर क्या हो जाएगा 115 का सी। नेक्स्ट है 116, भूगोल में सहायक प्रविधियों जैसे ग्लोब, मानचित्र और भौगोलिक उपकरणों का मुख्य उपयोग है। प्रत्यक्षीकरण का अवसर, बोधगम्यता का विकास, प्रभावशाली शिक्षण या उप ये सभी। तो राइट आंसर यहाँ पर रहेगा डी, ये सभी। नेक्स्ट है, बीमा के पक्षकार होते हैं दो, तीन, चार, पाँच। तो राइट आंसर रहेगा एक ए, दो होते हैं। एक सौ अट्ठारह, सहकारी समितियों का पंजीकरण कराना आवश्यक है, अनिवार्य है, ऐच्छिक है या अनावश्यक है? तो राइट आंसर रहेगा सहकारी समितियों का पंजीकरण कराना अनिवार्य है। बी यहाँ पर सही हो जाएगा, कंपलसरी होता है पंजीकरण करवाना। नेक्स्ट है 119, देखिए 119 प्रश्न क्या है। उपभोक्ता विवादों के निपटाने की अवस्था तंत्र है, द्विस्तरीय, एक स्तरीय, त्रिस्तरीय या फिर चार स्तरीय। तो यहाँ पर राइट आंसर रहेगा सी, त्रिस्तरीय। त्रिस्तरीय एक राष्ट्रीय स्तर पर, एक राज्य स्तर पर और एक होता है जिला स्तर पर, इसलिए त्रिस्तरीय प्रक्रिया है उपभोक्ता विवादों की। राइट आंसर रहेगा सी। नेक्स्ट है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का मुख्य कार्य था जमाएं स्वीकार करना, ऋण प्रदान करना, अधिविकर्ष सुविधा या पत्र मुद्रा निर्गमन। तो राइट आंसर यहाँ पे रहेगा डी, पत्र मुद्रा निर्गमन रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का मुख्य कार्य है। नेक्स्ट है 21, सिंधु सरस्वती सभ्यता से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। हड़प्पा के नगरों में सबसे अच्छी इमारतें धान्यागारों की थी, ये सही है। हड़प्पा और मोहनजोदड़ो दोनों नगरों के अपने दुर्ग थे, ये भी सही है। खुदाई से पता चलता है कि इस सभ्यता में तीन सामाजिक वर्ग रहते थे, ये यहाँ पर गलत हो जाएगा, इसलिए राइट आंसर क्या होगा, एक और दो, यानी ए यहाँ पर सही रहेगा। नेक्स्ट है 122, वेदों के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। वर्तमान में प्रचलित गायत्री मंत्र ऋग्वेद का ही एक मंत्र है, ये बात सही है। यजुर्वेद में यज्ञों में प्रयुक्त होने वाले श्लोक एवं मंत्र है, ये भी सही है। सामवेद गद्य पद्य दोनों में लिखा गया है। तीसरा ऑप्शन यहाँ पे गलत हो जाएगा क्योंकि सामवेद नहीं, यजुर्वेद गद्य पद्य में लिखा गया है, तो इसलिए तीसरा ऑप्शन यहाँ पर गलत है। नेक्स्ट है, अथर्ववेद में विभिन्न रोगों एवं उनकी चिकित्सा विधि से संबंधित ज्ञान संकलित है, यानी फोर भी सही है। तो यानी एक दो चार, एक दो चार किसमें है, बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा एक दो चार, क्योंकि तीसरा ऑप्शन गलत है। तो 122 का आंसर रहेगा बी। नेक्स्ट 123, बौद्ध धर्म में किस घटना को महाभिनिष्क्रमण कहा गया है? गृह त्याग को, प्रथम उपदेश को, निर्वाण को या ज्ञान प्राप्ति को? तो राइट आंसर रहेगा महात्मा बुद्ध के द्वारा जब अपना घर का त्याग किया गया तो उस घटना को महाभिनिष्क्रमण कहा गया है। तो राइट आंसर रहेगा यहाँ पर ए। नेक्स्ट है 124, अशोक ने तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन कहाँ किया? राजगृह, वैशाली, पाटलिपुत्र या कुंडलवन? तो राइट आंसर रहेगा सी, पाटलिपुत्र। नेक्स्ट है 125, मगध महाजनपद से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। मगध चारों ओर से गंगा और सोन जैसी नदियों से घिरा हुआ था, ये बात सही है। मगध की प्रारंभिक राजधानी कुशीनारा थी, ये यहाँ पर गलत हो जाएगा क्योंकि कुशीनारा तो कभी मगध की राजधानी बनी ही नहीं। नेक्स्ट है, मगध साम्राज्य के उत्थान एवं समृद्धि में अजातशत्रु का महत्वपूर्ण योगदान रहा, ये यहाँ पर सही हो जाएगा, यानी एक और तीन, तो यहाँ पर सी राइट आंसर रहेगा एक और तीन। नेक्स्ट है 126, अमेरिका के शिकागो में सर्वधर्म धर्म सम्मेलन किस वर्ष आयोजित किया गया था? अठारह सौ इक्यानवे, अठारह सौ तिरानवे, अठारह सौ पंचानवे या सत्तानवे? तो राइट आंसर रहेगा यहाँ पर बी अठारह सौ तिरानवे। इस धर्म सम्मेलन यानी शिकागो में जो धर्म सम्मेलन हुआ था उसमें स्पीच दी थी किसने? स्वामी विवेकानंद जी ने। तो राइट आंसर यहाँ पे रहेगा बी अठारह सौ तिरानवे। नेक्स्ट है 127, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो अपने दोस्तों में शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं आपके कितने सही हुए हैं, पेपर का लेवल कैसा था। अगर आप नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कीजिए। यहाँ पर नेक्स्ट है, निम्न में से भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन की कौन सी घटना सबसे पहले घटित हुई? असहयोग आंदोलन, तो असहयोग आंदोलन कब हुआ था? 1920। दांडी मार्च 1930। चौरी चौरा कांड जो घटना हुई थी वो हुई थी 1922 और जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था 1919। तो यहाँ पर पूछा गया है सबसे पहले घटित घटना, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी, जलियांवाला बाग हत्याकांड, यानी 127 का राइट आंसर रहेगा सी। नेक्स्ट है 128, राजस्थान के पुरातात्विक स्थल व नगरों का कौन सा युग्म सुमेलित है? आहड़ भीलवाड़ा में नहीं, कहाँ पर है? उदयपुर में, तो ए तो गलत हो गया। नोह सीकर में नहीं, कहाँ है? भरतपुर में, इसलिए बी भी गलत है। बागोर भीलवाड़ा में ही, सी भी गलत हो जाएगा, यानी कि डी ऑप्शन सही है, चंद्रावती सिरोही। तो क्वेश्चन नंबर 128 का राइट आंसर रहेगा डी। नेक्स्ट है, राजस्थान के एकीकरण के दौरान मत्स्य संघ की राजधानी कौन सी थी? मत्स्य संघ में चार जिले आए थे, अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली। तो राजधानी पूछा गया है तो अलवर राजधानी बनी थी, इसलिए राइट आंसर रहेगा यहाँ पर ए, अलवर। नेक्स्ट है 130, निम्न में से कौन सा क्रांतिकारी आजीवन अंग्रेजों की पकड़ में नहीं आए? प्रताप सिंह बारहठ, केसरी सिंह बारहठ, जोरावर सिंह बारहठ या राव गोपाल सिंह खरवा? तो राइट आंसर रहेगा यहाँ पर सी, जोरावर सिंह बारहठ। नेक्स्ट है 131, कौन सा वाद्य अवनत श्रेणी में आता है? अवनत वाद्य यंत्र वो होते हैं जो धातु से बने होते हैं। तो यहाँ पर पूछा गया है कौन सा अवनत श्रेणी में यानी कौन सा अवनत वाद्य यंत्र है, तो राइट आंसर हो जाएगा ए, मादल। नेक्स्ट है 132, निम्न में से किस दुर्ग का निर्माण परमार राजाओं धारावर्ष और मुंज ने करवाया था? रणथंभौर, चित्तौड़गढ़, बूंदी या जालोर? तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा सी, जालोर दुर्ग का निर्माण करवाया गया था परमार राजाओं के द्वारा। तो 132 का राइट आंसर रहेगा सी।
एक सौ तैंतीस, अट्ठारह सौ उनानबे यानी नवासी, एटीन एटी नाइन में निम्न में से कहाँ पर, यहाँ पर आपको दिख नहीं रहा होगा, निम्न में से कहाँ पर राजपूत हितकारिणी सभा का गठन किया गया था? यानी अट्ठारह सौ निवासी में राजपूत हितकारिणी सभा का गठन कहाँ किया गया था? अजमेर, माउंट आबू, जोधपुर या उदयपुर? तो राइट आंसर यहाँ पे रहेगा ए, अजमेर के अंदर किया गया था। नेक्स्ट है, अलाउद्दीन खिलजी ने किस वर्ष रणथंभौर पर अधिकार किया? तेरह सौ एक, तेरह सौ तीन, तेरह सौ आठ, तेरह सौ ग्यारह। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ए, तेरह सौ एक। नेक्स्ट है एक सौ पैंतीस, बी एस ब्लूम के अनुसार मूल्यांकन आयाम हेतु तीन आवश्यक परिस्थितियां, शैक्षिक उद्देश्य, अधिगम के अनुभव, व्यवहार परिवर्तन। तो यहाँ पर ए ही राइट आंसर है। मूल्यांकन आयाम की तीन आवश्यक बातें बी एस ब्लूम के द्वारा बताई गई थी, शैक्षिक उद्देश्य, अधिगम के अनुभव और व्यवहार परिवर्तन। एक सौ पैंतीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए। नेक्स्ट है एक सौ छत्तीस, निम्न में से कौन से राज्यों के समूह में द्विसदनात्मक विधानमंडल है? राजस्थान मध्य प्रदेश में नहीं है, ए गलत हो जाएगा। पंजाब में नहीं है, बी गलत हो जाएगा। गुजरात में नहीं है, सी गलत हो जाएगा। यानी डी यहाँ पर सही हो जाएगा, आंध्र प्रदेश और कर्नाटक। नेक्स्ट है, बाल श्रम को गैर कानूनी घोषित करना एवं प्रारंभिक शिक्षा को अनिवार्य एवं निःशुल्क घोषित करना किस प्रकार के न्याय के अंतर्गत आता है? राजनीतिक न्याय, आर्थिक न्याय, सामाजिक न्याय, न्याय या फिर परंपरागत न्याय। तो राइट आंसर रहेगा बी, सामाजिक न्याय। नेक्स्ट है, सुव्यवस्थित मतदाता शिक्षा। सुव्यवस्थित मतदाता शिक्षा एवं निर्वाचन सहभागिता हेतु स्वीप कार्यक्रम कब शुरू किया गया? 2002, 2007, 2005 या 2009? तो राइट आंसर यहाँ पे रहेगा डी, 2009। एक सौ उनतालीस, राज्यसभा के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। राज्यसभा का कार्यकाल छह वर्ष होता है, गलत हो जाएगा। कितने कितने वर्ष होता है? पाँच वर्ष होता है। भारत का उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होता है, सही है। राज्यसभा का गठन भारतीय संविधान के अनुच्छेद 80 के तहत होता है, तो ये भी सही है। यानी दो और तीन, तो सी यहाँ पर सही हो जाएगा, दो और तीन। नेक्स्ट है 140, भारत के राष्ट्रपति से संबंधित निम्न में से कौन सा एक युग्म सही है? बासठ समाधान का अधिकार गलत है। 123 अध्यादेश जारी करने की शक्ति, यहाँ पर सही हो जाएगा बी, 123 अध्यादेश जारी करने की शक्ति राष्ट्रपति के हित में है, यानी राइट आंसर रहेगा डी।
क्वेश्चन नंबर 141, सामाजिक विज्ञान में मानचित्र संबंधी प्रश्न किस शिक्षण उद्देश्य से संबंधित होता है? ज्ञान, ज्ञानोपयोग, अवबोध या कौशल। तो यहाँ पर राइट लगा रखा है अवबोध, तो ये गलत है। राइट आंसर रहेगा डी कौशल, क्योंकि अवबोध में क्या होता है, व्याख्या करना, अंतर करना, बार बार किसी चीज़ को दोहराना, बार बार पढ़ना, तुलना करना, ये चीज़ आती है। तो यहाँ पर राइट आंसर रहेगा डी कौशल। नेक्स्ट है 142, शुक्र ग्रह का परिक्रमण समय है। तो यहाँ पर ए गलत है, यानी अट्ठासी दिन नहीं होता है, तीन सौ पैंसठ दिन नहीं होता है, छः सौ सत्तासी दिन भी नहीं होता है। तो राइट आंसर रहेगा बी 225 दिन। आपको वही सही मानना है जिससे मैं ब्लू से राइट कर रही हूँ, क्योंकि पेपर में जो राइट है वह सही नहीं है। तो यहाँ पे 42 का राइट आंसर क्या रहेगा, बी 225 दिन। नेक्स्ट है 43, परिवहन उद्योग, जनसंख्या, खनिज आदि के वितरण को दर्शाने वाले मानचित्र कहलाते हैं। भौतिक मानचित्र, भूसंपत्ति मानचित्र, राजनीतिक मानचित्र या विषयक मानचित्र। तो राइट आंसर रहेगा यहाँ पर सी विषयक मानचित्र। नेक्स्ट है 144, सिरोही पॉइंट कौन से महाद्वीप में स्थित है? एशिया, उत्तरी अमेरिका, यूरोप या अंटार्कटिका। तो राइट आंसर रहेगा यहाँ पर डी अंटार्कटिका। 145, कौन से वन कौन से वन टेगा वन के नाम से जाने जाते हैं? कोणधारी वन, भूमध्य सागरी वन, पतझड़ वन या मरुस्थलीय वन। तो राइट आंसर रहेगा ए कोणधारी वन। 146, कौन सी मृदाएं उच्च तापमान और भारी वर्षा वाले क्षेत्र में विकसित होती है? काली मृदा, शुष्क मृदा, जलोढ़ या फिर लेटेराइट। तो राइट आंसर रहेगा यहाँ पर बी लेटेराइट मृदा। नेक्स्ट है, राउरकेला इस्पात कारखाने की स्थापना किस देश के सहयोग से की गई? जर्मनी, फ्रांस, रूस, ऑस्ट्रेलिया। तो राइट आंसर रहेगा ए जर्मनी। 148, उत्तर दक्षिण गलियारा जोड़ता है कोलकाता को चेन्नई से, राजकोट को सिलचर से, जयपुर को कोलकाता से या श्रीनगर को कन्याकुमारी से। तो राइट आंसर रहेगा यहाँ पर श्रीनगर को कन्याकुमारी से। 149, चीन के पूर्वी तट पर आने वाले प्रचंड चक्रवात कहलाते हैं। टार्नेडो, हरिकेन, जेट स्ट्रीम या टाइफून। तो राइट आंसर रहेगा सी टाइफून। नेक्स्ट और अंतिम प्रश्न, स्थान उसके विविध लक्षणों, वितरणों तथा स्थानिक संबंधों का अध्ययन आप किस विषय में करते हैं? भूगोल में, अर्थशास्त्र में, इतिहास में या राजनीति विज्ञान में? तो राइट आंसर रहेगा यहाँ पर ए, भूगोल के अंतर्गत स्थान, उसके विविध लक्षण, वितरणों और स्थानिक संबंधों का अध्ययन किया जाता है। ओके दोस्तों, कीजिए इन प्रश्नों को और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं आपकी कितने सही हुए हैं। वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन प्रेस करें। वीडियो को एंड तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।